Hello and welcome to my YouTube channel. This is Sonu speaking. I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। My channel name is Success Speaking Classes. आज मेरे पास में पढ़ाने के लिए आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तीन सेंटेंस हैं और आई होप कि आप उनका प्रयोग अपनी डेली लाइफ में करेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए रहे हैं, आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो लाइक शेयर कमेंट करना और सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे, क्योंकि इस प्रकार की मज़ेदार वीडियोस भी आगे आपको मिलती रहेंगी। एंड डेफिनेटली द वे आपको जो चाहिए, जो तरीका, वो आपको ज़रूर मिल जाएगा अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। टॉपिक इज लाइक दिस. हम कहते हैं कि यार तुम तो बड़े शक्की आदमी हो। कोई भी व्यक्ति कहीं जाता है तो खाने पीने में शक करता है, कपड़े खरीदने में शक करता है, एडमिशन लूँ या ना लूँ इंग्लिश स्पीकिंग में तो शक वो करता रहता है कि मैं इंग्लिश सीखूंगा या नहीं सीखूंगा, वो शक करता रहता है। जो व्यक्ति ज़्यादा शक करता है हम उसे कहते हैं you are cynic. You are cynic का मतलब होता है कि तुम शक्की हो, यानी कि तुम शक करने वाले व्यक्ति हो। और जब कोई इंसान ज़्यादा शक करता है तो वो अपने काम को आगे नहीं बढ़ा पाता और उस शक के चक्कर में उसको उस काम को करने के लिए बहुत लेट होती है और लोग आगे निकल जाते हैं। हम कहते हैं कि यू आर वेरी सिनिक, मतलब तुम बहुत शकी हो, या हम कहते हैं कि वह बहुत ज़्यादा शकी आदमी है, तो मैं कहूँगा ही इज़ वेरी सिनिक। तो ये था हमारा सेंटेंस बोलने का तरीका कि यू आर वेरी सिनिक का मतलब है कि तुम बहुत ज़्यादा सनकी हो, यानी कि तुम बहुत ज़्यादा मतलब एक शकी व्यक्ति हो। चलिए चलते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ। नेक्स्ट सेंटेंस है, हम यूँ कहते हैं कि तुम्हें अपनी गलती नहीं दिखाई देती, उसे हम कहते हैं you are blind to your mistake. हम कहते हैं कि उसे अपनी गलती नहीं दिखाई देती तो हम कहते हैं he is blind to his mistake. मैंने कहा उन्हें अपनी गलती नहीं दिखाई देती, they are blind to their mistake. He के साथ में अपने की अंग्रेजी हिज होती है, सी के साथ में अपनी अंग्रेजी हर होती है, दे के साथ में अपनी अंग्रेजी दियर होती है। तीसरा सेंटेंस है, हम जब कभी देखते हैं कि हर एक व्यक्ति, कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो हमेशा बात को पॉइंट कर लेते हैं। पॉइंट का मतलब है कि वो तेजनदार निगाह वाले हैं, उनकी निगाह बहुत तेज है। मेरे कपड़ों पे वो तुरंत निगाह चेंज कर लेते हैं, अगर मैं शर्ट नहीं पहन जाता हूँ तो, या मैं गाड़ी कोई नहीं खरीद ले लेता हूँ तो वो तुरंत निगाह डाल देते हैं। मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी निगाह तेज हो तो हम कहते हैं you are observant. You are observant का मतलब होता है कि तुम तेज निगाह वाले हो, तुम तेज नज़र वाले हो। यू आर ऑब्जर्वेंट यानी कि तुम हर चीज़ को ऑब्जर्व कर लेते हो, हर बात को तुम मेरी पॉइंट कर लेते हो, कपड़े पहनने को, खाने को, जाने को या मेरी गाड़ी को। तो मैं कहूँगा you are good observant. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग बिल्कुल भी सिनिक मत बनिएगा, आप लोग शक्की मत बनिएगा। मेरे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर कमेंट करेंगे और अगर आप ऑफलाइन क्लास को अटेंड करना चाहते हैं तो you can come to the British Institute of Spoken English at Pakbara and enjoy there my offline classes. So thank you for today, see you in next video.